हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने वालों कि कैसे आप अपने IQZ7S Android वाइल फोन में आप जो आप अपडेट वाल पेपर सैटिंग को आपना यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये आपडेट वाल पेपर सैटिंग जो कैसे काम करती है आज के इस वीडि पेज में आपको नीचे ये option मिलेगा lock screen setting इसे select करना है इसके अगले पेज में आपको ये option मिलेगा lock screen poster इसे select करना है इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे ये option मिलेगा auto update wallpaper इसके सामना अले बटन को आपको tap करके से on करना है ठीक है अगर ये बटन आपका on नहीं होग तो इसके लिए आपको करना क्या है, इसी पेज में आपको सबसे ओपर यह option मिलता है, लॉक की स्रीन पोस्टर वाल पेपर, इस option के सामने अले बटन को tap करके से on कर देना है, तो आपको आपको नीचे आकर यह auto update वाल पेपर के सामने अले बटन को on करेंगे, तो on हो जाएगा, यह blue color में बटन, ठीक है, अब यह setting देखे, काम कैसे करेगी, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, तो देखे, दोस्तो auto update वाल पेपर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपके कौन से वाल पेपर अपडेट होंगे, यह मैं आपको समझा देता हूँ, यह जो आपके mobile phone की lock screen पर यह जरीए ही आपका auto update wallpaper setting काम करेगा, अगर आपका mobile phone किसी भी wifi से या किसी भी hot sports से connected है, तो यह काम नहीं करेगा, auto update नहीं होगा, आपके mobile phone का data ओनो नची, ठीक है, तो यह setting तभी काम करेगे, और एक बात और ध्यान रखी, जो आपके mobile phone में अलग से जो themes और wallpaper होते हैं, setting मे वो वाले wallpaper आपके update नहीं होगे, automatic, जो आपके lock screen के poster wallpaper है, जो मैंने आपको दिखाये थे, वही wallpaper आपके lock screen के poster के, वही आपके automatic update हो जाएंगे, जब कभी भी उनका update आएगा तब, ठीक है, तो यह setting on करने के बाद इस तरीकी से काम करती है, आपके phone में